अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए रेसिपी लेकर आई हूँ lauki ka raita की। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। इसके लिए हमें चाहिए होगी एक पाव लौकी। लौकी को धोकर जो है छील लेंगे। अब हम इसे कद्दूकश कर लेंगे। इस तरह से हमने सारी लौकी को कद्दूकश कर लेना है। दो कप पानी में लौकी डालकर उबाल लेंगे। इतनी देर उबालेंगे कि ये ट्रांसपेरेंट हो जाए। दो अदद हमें चाहिए होंगे लहसुन के जवे, तीन छोटी हरी मिर्चें ली हैं और थोड़ा सा लिया है हरा धनिया। इन तमाम चीज़ों को पीस लेंगे, इनका पेस्ट बना लेंगे। दही चाहिए हमें एक पाव। दही में हम डालेंगे हाफ teaspoon नमक या हस्ब ज़ायका भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे वन teaspoon भुना हुआ कुटा हुआ धनिया और ज़ीरा। अब हम इसमें डाल देंगे पेस्ट जो कि हमने बनाया था हरे धनिया का, हरी मिर्ची और लहसुन का। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लौकी को बॉईल करके इसका पानी ड्रेन कर लिया था और ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब चलते हैं इसकी बघार की तरफ। तो बघार के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो tablespoon तेल और इसमें हमने डाल दी है साबुत लाल मिर्चें चार अदद। इसको हल्का सा कड़कड़ा लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ teaspoon साबुत ज़ीरा और इसे भी कड़कड़ा लेंगे। ख्याल रखिएगा कि दोनों चीज़ें जो हैं वो जले ना, बस हल्का सा हमने इसको फ्राई कर लेना है। ये देखिए ज़ीरा भी जो है वो हल्का सा गोल्डन हो गया है। अब हम रायते पर ये बघार डाल देंगे। Lauki ka Raita तैयार है। आजकल गर्मियाँ हैं तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गर्मियों में ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक और शेयर कर दिया करें। कमेंट करके बताइएगा अगर कोई और रेसिपी सीखना चाहते हैं तो। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।